नमस्ते जी, नमस्ते। क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत बढ़िया हैं, आप सुनाइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। देखो, हम हर संभव प्रयास करते हैं कि आपको जीएसटी में बेस्ट करके दिया जाए। मैंने आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी पूरी दी लॉ के संबंध में, पूरा डायग्रामेटिकली उसको समझाया। उसके बाद पूरा जीएसटी पोर्टल घुमा के लाए, टैक्स पेयर के एंगल से सब कुछ समझा दिया, गुड्स क्या है, सर्विस क्या है, like supply, intra, inter, return filing, manner of payment, ये सब मैंने आपको सिखाया। साथ में जीएसटी पोर्टल के माध्यम से भी आपको सारी जानकारी मैंने आपको दी यहां पर आकर, ठीक है। लेकिन इतना सब होने के बावजूद भी एक कसक सी रह जाती है कि यार, जैसे मैंने आपको यहां तक तो सिखा दिया कि हमने रिटर्न अपनी फाइल कर दी या रजिस्ट्रेशन की एप्लीकेशन हमने आगे सबमिट कर दी है, लेकिन टेबल के उस पार क्या होता है वो हम आपको दिखा नहीं पाते, क्योंकि हमने कभी उस चीज़ का अनुभव नहीं किया है। तो आपको अचानक से रिटर्न के बाद एक शो कॉज नोटिस आ जाता है, लेकिन रिटर्न फाइल करने से लेकर शो कॉज नोटिस आने तक के बीच का जो गैप है वहां क्या होता है, कैसे होता है, जो अधिकारी लोग होते हैं वो किस तरह से अपना होमवर्क करते हैं, उनकी कार्यशैली कैसी होती है, माइंडसेट कैसा होता है, कैसे उनका वर्किंग स्टाइल होता है, search, seizure, raid etcetera, audit, special audit, penalties, तो ये सब जो एडमिनिस्ट्रेटिव चीजें हैं, अब यहां पर उस पार दिखा पाने में हम नाकाम थे कि भाई बस थ्योरेटिकली पढ़ा सकते हैं, प्रैक्टिकली तो कुछ बता नहीं सकते आपको। तो इसलिए हमने आपसे मिलवाने के लिए हमारे एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट हैं, जॉइंट कमिश्नर साहब इंटेलिजेंस श्री नरेंद्र यादव जी। इनके बारे में मैं आपको बताऊं कि अगर हम इनको पुलिस DEPARTMENT से तुलना करते हैं तो ये इनकाउंटर स्पेशलिस्ट हैं। अगर हम इनकी तुलना एक मेडिकल DEPARTMENT से करें तो एक बहुत बड़े सर्जन हैं ये। तो आइए हम मिलते हैं जॉइंट कमिश्नर साहब से और खूब अच्छे से बतियाएंगे इनके साथ में, बहुत फ्रेंडली एटमॉस्फेयर में। आपकी कोई भी क्वेरी हो DEPARTMENT संबंधी आप पूछिएगा, हम सर से बात करेंगे और सारी बातों को डिस्कस करके चलेंगे बड़ी तसल्ली से, आराम से, लंबा समय लेके बैठे हुए हैं यहाँ पर हम, ठीक है। तो please welcome joint commissioner Shri Narendra Yadav ji. Sir बहुत बहुत स्वागत है आपका। इस समय आप लाइव हो चुके हैं सर।
धन्यवाद सर।
धन्यवाद सर ये मौका देने के लिए, और आप सभी को ही मेरा नमस्कार। और मैं सर बच्चों को देख नहीं पा रहा हूँ, ऑडियंस जो मेरी है, क्या मैं उनको देख भी सकता हूँ?
सर वो आपको देख पा रहे हैं।
वो देख पा रहे हैं?
जी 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 जी।
तो ये उनकी आवाज़ मेरे तक कैसे आएगी? मोनोटोनस ही रहेगा, मैं ही बोलता रहूंगा, उनकी आवाज़ मेरे तक आएगी?
सर आप बोलेंगे, उनके बिहाफ पर मैं आपसे क्वेश्चंस करता रहूंगा।
अच्छा, that's that's good sir.
ji जी जी जी। तो सर आ,
तो आ, सबसे पहले, हाँ सर बोलिए सर प्लीज।
सर आज क्वेश्चन की बौछार करने वाले हैं, बहुत कुछ भरा हुआ है हमारे अंदर भी सर।
<laughs> कोई इशू नहीं सर,
तो आ, हाँ जी, तो कहीं ना कहीं सर टेबल के इस पार जहाँ टैक्स पेयर बैठा हुआ है और टेबल के उस पार जहाँ आप बैठे हुए हैं, हम इस गैप को मिटाना चाहते हैं।
कोई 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 इशू नहीं सर।
जो बीच में एक वर्चुअल सी दीवार है उसको हटाना चाहते हैं, ताकि टैक्स पेयर और टैक्स अधिकारी के बीच में एक प्रॉपर समन्वय हो, कोऑर्डिनेशन हो, और कोई हल्का फुल्का जो भय का माहौल होता है वो भी ना रहे, और व्यक्ति चोरी भी ना करे और ठीक से अपना टैक्स भी जमा करके चले, जिससे आपका बर्डन भी कम होता है।
हम्म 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 हम्म
तो सर सबसे पहले तो मैं आपका परिचय जानना चाहूँगा सर, बिल्कुल बेसिक से सर, कि आप कहाँ से हैं और आपकी ग्रेजुएशन कहाँ से हुई, आप I R S कब बने और यहाँ तक कैसे पहुँचे। सर एक छोटा सा आपका इंट्रोडक्शन चाहते हैं ताकि हमारे जो स्टूडेंट हैं वो आपको देख सकें और समझ सकें, सीख सकें। इस समय हमारे सामने जो ऑडियंस है सर वो सीए फाइनल के स्टूडेंट्स हैं। जी सर।
तो जैसा सर आपने बोला मेरा परिचय, मैंने लाइफ में बहुत कुछ नहीं किया है। बहुत छोटी सी उम्र में, साढ़े तेईस साल की उम्र में नौकरी मुझे मिल गई। उससे पहले मैं पढ़ ही रहा था, तो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कभी देखा नहीं। और रही बात मेरी, मैं कहाँ से आता हूँ, मैं बेसिकली इलाहाबाद से बिलोंग करता हूँ, उत्तर प्रदेश।
जी
और इलाहाबाद में भी एक छोटा सा वहाँ पे गांव है, एक करछना तहसील पड़ती है, वहाँ गांव है मुंगारी, वहाँ से। और मेरी जो पढ़ाई हुई है, जो प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा हुई है, पांचवी तक तो गांव में हुई है। सब टिपिकल गांव जो आप अपने इमेजिन में इमेज करते हैं कि गाय भैंस होंगी, बंदा हिंदी माध्यम में पढ़ता होगा, एकदम टिपिकल टिपिकल गांव पूरा।
जी जी जी
और उसके बाद पापा को थोड़ी सी ये थी कि नहीं बच्चों को पढ़ाना है तो शहर की तरफ, होता नहीं सर, पहले थोड़ा सा आप समृद्ध होते हैं तो शहरों की तरफ जाते हैं। तो उनकी सोच थोड़ी अच्छी थी, बड़ी थी कि बच्चों को पढ़ाना है तो हम लोगों को लेके जो है शहर में आ गए, जहाँ पे हम लोग रेंटल हाउस में रहते थे शुरू में।
जी
और छठवीं से मैं फिर जो कस्बा नुमा शहर कह दीजिए सर आप, इलाहाबाद का नैनी एक छोटा सा कस्बा है, वहाँ पे छह से लेके आठवीं तक पढ़ाई किया। उसके बाद फिर इलाहाबाद प्रॉपर सिटी में आ गए।
टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन जब से ज्वाइन किया सर, ऑलमोस्ट आज बारह साल हो गए सर, तेरहवां साल है। ट्वेंटी थ्री एंड हाफ में नौकरी ज्वाइन कर ली थी सर, तो अभी दिसंबर में एडिशनल कमिश्नर हो जाऊंगा।
हम्म
तो I think service में भी काफ़ी सीनियर हो गया हूँ सर अब। और चार पाँच साल से आप जो बता रहे हैं सर, सर्च सीजर अरेस्ट यही सब चल रहा है, तो ये थोड़ा हेक्टिक भी हो जाता है कई बार सर।
आ, सर अब मैं आता हूं क्वेश्चंस के ऊपर जो हमारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
सर सबसे पहला प्रश्न, जैसे कि हमने अपनी रिटर्न फाइल कर दी, मैंने बच्चों को सिखा भी दिया जी एस टी पोर्टल पे जाके कि जी एस टी आर वन कैसे फाइल करना है, थ्री बी कैसे फाइल करना है।
हम्म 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 हम्म
रिटर्न सबमिट होने के बाद अब हमें नहीं पता आगे क्या हो रहा है, सीधा नोटिस आता है।
हम्म हम्म हम्म
तो आप क्या सभी प्रकार की रिटर्न की स्क्रूटनी करते हैं या कुछ सिलेक्शन बेसिस पे करते हैं?
हाँ
और अगर सिलेक्शन भी करते हैं तो उसका क्राइटेरिया क्या होता है?
हम्म देखिए सर क्या होता है, हाँ प्लीज हम्म कंप्लीट करिए सर, कंप्लीट करिए, कंप्लीट करिए, पहले कंप्लीट करिए सर क्वेश्चन।
ऑडिट। जी जी बोले आप। जी हाँ, और स्क्रूटनी के बाद में आप सिक्सटी फाइव में ऑडिट कराते हैं,
हाँ हम्म
सिक्सटी सिक्स के अंदर स्पेशल ऑडिट भी आता है, सेवेंटी थ्री सेवन फोर के शो कॉज भी करते हैं आप।
हम्म हम्म
आपके पास लाइक सिक्सटी सेवन में इंस्पेक्शन सर्च सीजर का राइट है।
सर्च भी। हम्म हम्म
तो डिफरेंट डिफरेंट टूल्स हैं आपके पास में।
हम्म
तो आप मुझे एक एक करके बताइएगा सर कि आप कब कौन सा टूल इस्तेमाल करते हैं, कैसे होमवर्क करते हैं, और आपके पास और डिफरेंट टूल्स क्या होते हैं पकड़ने के लिए जो हमें नहीं पता, टैक्स पेयर को नहीं पता होता है।
हम्म हम्म
तो सबसे पहले सर मैं स्क्रूटनी पे बात करना चाहूंगा
हम्म हम्म
कि जो रिटर्न की स्क्रूटनी आप करते हैं तो वो कब, कैसे और उसके बाद का क्या स्टेप होता है। रिटर्न मैंने फाइल कर दिया, अब आगे क्या?
देखिए सर, बिल्कुल आपने रिटर्न फाइल कर दिया है तो हम हमारे पास जो है सर, हमारा एक सिस्टम होता है जी एस टी एन का, आपने देखा होगा जी एस टी एन का एक सिस्टम है।
मैं जी
तो बेसिकली क्या है सर, हमारे पास हर एक रिटर्न को मैच करने का एक ऑप्शन होता है। जैसे आपकी मैंने return two A G S T R two A निकाल ली और अपना G S T R three B निकाल लिया और आपका G S T R two A three B का मैच करके देख लिया कि कितनी एनॉमली है। सपोज करिए आपकी G S T R two A में आपके पास जो है इनवर्ट सप्लाई जो है कम है और आपने जो है थ्री बी में ज़्यादा टैक्स अवेल कर लिया है, तो आपका एक मिसमैच दिखेगा। आप I T C उतनी अवेल कर सकते हैं जितना आपके पास अवेलेबल है, जितना इनवर्ट सप्लाई है, उससे ज़्यादा तो आप कर नहीं सकते हैं।
हम्म सर इसमें आप वन टू वन चेक करते हैं या आपका सिस्टम आपको ये अपडेट करता है?
लेकिन जी सिस्ट इसमें क्या है सर, पूरे डेटाबेस हमारा सिस्टम पे होता है, तो सिस्टम से हम एक पूरे एस एस सी की जो है लिस्ट ही जनरेट कर लेते हैं कि जितने एस एस सी हमारे पास हैं। सपोज अभी तो मैं इन्फोर्समेंट में हूँ तो मैं ऑल इंडिया कर सकता हूँ, लेकिन अगर कोई कमिश्नरेट में है, डिवीजन में है, जहाँ रजिस्टर्ड है, तो अपने सिस्टम पे उसके पास सपोज करिए सर हंड्रेड एस एस सी हैं, तो हंड्रेड एस एस सी को रन करा दे, हंड्रेड एस एस सी का जो है G S T R two A और थ्री बी रन करा देगा और सिस्टम ऑटोमेटिक निकाल के दे देगा कि ये मिसमैच आ गया, मतलब इन इन एस एस सी का जो है G S T R to में आ, कम सप्लाई थी, इनवर्ड कम था, और जो थ्री बी में I T C avail की है वो ज्यादा कर ली है।
जी
तो सिस्टम निकाल के आपको आपको जो है जो भी सस्पिशियस है उनको अलग कर देगा कि आप इनको एक बार देख लो, इनकी स्क्रूटनी आप कर लो।
जी। अच्छा। जी
This is the one way sir. इसी तरह से हम वन एम देखते हैं कि आपकी जो वन एम है और थ्री बी है, आपने सप्लाई तो जो है ज्यादा कर रखी है, पेमेंट कम कर रखी है, तो उसका मिसमैच दिख जाता है। तो ये एक ये पैरामीटर सर हमारे पास ऐसे ऐसे पैरामीटर्स हैं जो कि ट्रेड को जो है ना, ट्रेड अपने आप को बहुत स्मार्ट समझता है, लेकिन गवर्नमेंट उससे ज्यादा स्मार्ट है। देखिए सर, अच्छे एस एस सी हैं वो तो प्रॉपर रिटर्न फाइल करेंगे, उनकी अगर कोई मिस्टेक भी होती है तो बोनाफाइड होती है, तो उनकी मिस्टेक्स को अगर वो हम पॉइंट आउट करते हैं तो लेटर लेके आते हैं, क्लैरिफाई करते हैं, हम एक्सेप्ट भी कर लेते हैं।
जी। हम्म।
और लेकिन जो ये मलाफाइड माल प्रैक्टिस करते हैं, अब अब तो सर इतने टूल्स हैं हमारे पास कि हम एक एस एस सी को तीन सौ साठ डिग्री एनालाइज कर सकते हैं।